दोस्तों, एआई इमेज बनाना तो आसान है और आपने भी बहुत से एआई टूल से एआई इमेजेस जनरेट की होगी, लेकिन आपको कंसिस्टेंट इमेज जनरेट करने में जरूर परेशानी का सामना करना पड़ा होगा। और जब हम कोई स्टोरी या फिर वीडियो बनाते हैं तो उसमें कंसिस्टेंट इमेजेस का अहम रोल होता है। अगर हमारी स्टोरी या वीडियो में कंसिस्टेंट इमेजेस नहीं होती है तो हमारी स्टोरी या वीडियो की क्वालिटी बढ़िया नहीं होती। हालांकि अब मार्केट में बहुत से ऐसे एआई टूल आ चुके हैं जिनसे आप आसानी से कंसिस्टेंट इमेज जनरेट कर सकते हैं, जैसे कि midjourney, लेकिन इसके लिए आपको पैसे खर्च करने पड़ते हैं। लेकिन आप चिंता ना करें, आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे एआई टूल के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप 100% free में कंसिस्टेंट इमेज जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है और गूगल से अपना अकाउंट यहां क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ ऊपर राइट हैंड साइड में क्रिएट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। अब हमें यहाँ पर कुछ सेटिंग्स अप्लाई करनी है। सबसे पहले यहाँ राइट हैंड साइड में आएंगे और यहाँ से मॉडल सेलेक्ट करेंगे। मॉडल सेलेक्ट करने के लिए यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से स्टेबल डिफ्यूजन एक्सेल को सेलेक्ट करेंगे। अब थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ से इमेज डायमेंशन सेलेक्ट करेंगे। अब आपको जिस डायमेंशन में अपनी इमेज जनरेट करनी है आप वह यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा और नीचे आएंगे और यहाँ से नंबर ऑफ इमेजेस को सेलेक्ट करेंगे। आप एक बार में जितनी इमेज जनरेट करना चाहते हैं आप वह यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ चार सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद अब ऊपर लेफ्ट हैंड साइड में फिल्टर ऑप्शन पर आएंगे और यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से रियल कार्टून एक्सेल को सिलेक्ट करेंगे। अभी मैं यहाँ पर कार्टून कैरेक्टर को जनरेट करना चाहता हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पर रियल कार्टून एक्सेल फिल्टर को सिलेक्ट किया है। अगर आपको किसी और फिल्टर में इमेज जनरेट करनी है तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ से उस फिल्टर को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब थोड़ा और नीचे आएंगे और यहाँ एक्सक्लूड फ्रॉम इमेज वाले ऑप्शन पर आएंगे और यहाँ ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से कस्टम को सिलेक्ट कर लेंगे। अब हमें यहाँ अपनी इमेज जनरेट करनी है। इसके लिए फिल्टर के नीचे ऑप्शन है प्रॉम्प्ट का। प्रॉम्प्ट बॉक्स में हमें अपना प्रॉम्प्ट डालना है, जैसी भी हमें इमेज जनरेट करनी है। तो अभी एक प्रॉम्प्ट मैंने पहले से ही यहाँ पर लिखकर रखा हुआ है जिसे मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। उसके बाद नीचे एक्सक्लूड फ्रॉम इमेज पर आएंगे और यहाँ नीचे बॉक्स में हमें नेगेटिव प्रॉम्प्ट डालना है। तो नेगेटिव प्रॉम्प्ट भी मैंने पहले से ही लिख करके रखा हुआ है जिसे मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। यह प्रॉम्प्ट और नेगेटिव प्रॉम्प्ट दोनों ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इमेज जनरेट करने के लिए नीचे जनरेट पर क्लिक करेंगे। यहाँ कुछ देर की प्रोसेसिंग चलेगी। प्रोसेसिंग कंप्लीट होते ही हमें यहाँ पर चार इमेज मिल चुकी है। अब हमें अपनी इसी कैरेक्टर की कंसिस्टेंट इमेज जनरेट करनी है। तो इसके लिए सिंपल हमें अपने इस प्रॉम्प्ट में यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करना है। जैसे कि अभी यहाँ पर लिखा है वॉकिंग, तो मैं वॉकिंग की जगह रनिंग कर देता हूँ और जनरेट पर क्लिक करते हैं। तो अब हमें अपनी इसी कैरेक्टर की रनिंग इमेज मिल चुकी है। आप यहाँ देख सकते हैं वॉकिंग और रनिंग दोनों ही इमेज में हमारा सेम कैरेक्टर है। अब हम अपने इस प्रॉम्प्ट में थोड़ा और चेंज करके नई इमेज जनरेट करते हैं। इस बार मैं यहाँ पर रनिंग की जगह टाइप करता हूँ सिटिंग एंड रीडिंग बुक और जनरेट पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं हमारा वही सेम कैरेक्टर है, लेकिन डिफरेंट पोज में हमें अपनी इमेज यहाँ मिल रही है। अब इसी तरह आप अपने प्रॉम्प्ट में अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ चेंज करके कंसिस्टेंट इमेज जनरेट कर सकते हैं। अब इमेज को डाउनलोड करने के लिए यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करके अपनी इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अपनी इन इमेज की क्वालिटी को एनहांस करना चाहते हैं तो आप यहाँ प्लस पर क्लिक करेंगे तो आप इन दोनों ऑप्शंस को इस्तेमाल करके अपनी इमेज की क्वालिटी को और बेहतर बना सकते हैं। प्लेग्राउंड आई में आप फ्री में कंसिस्टेंट इमेज जनरेट कर सकते हैं। हालांकि इसमें आपको पेड प्लान भी मिलते हैं, लेकिन फ्री में ही आपको आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार इतनी इमेज जनरेट करने की सहूलियत मिलती है कि अगर आप डेली एक वीडियो भी बनाते हैं तो उसके लिए आप यहां से फ्री में उतनी इमेज जनरेट कर सकते हैं जितनी आपकी एक वीडियो के लिए जरूरत पड़ेगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।